साधो देखो जग बौराना, पाठ एक, जिसे लिखा है कबीर जी ने। ये क्लास इलेवेंथ का है, gujarat board hindi. आज हम इसके पाठ के सार को देखेंगे, जिसमें कबीर जी ने हमें ये बताया है कि किस प्रकार से समाज में व्याप्त धार्मिक बाह्याडंबरों को वो पसंद नहीं करते और इसीलिए उन्होंने हिंदुओं और मुसलमानों दोनों के धर्मों में व्याप्त जो धार्मिक कुरीतियां हैं, जो दिखावे हैं, उनका उन्होंने खुलकर विरोध किया है। और उन्होंने बताया है कि धर्म के जो ठेकेदार है वो आत्मज्ञान को जानते ही नहीं, अनावश्यक रूप से ढोंग करते हैं और वे लोग ईश्वर से दूर हैं। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। कबीर कहते हैं कि हे भाइयों, इस संसार के लोग पगला गए हैं। कोई उन्हें सच्ची बात बताता है तो वे उसकी बात सुनने को तैयार नहीं होते, उसकी बात पर उन्हें गुस्सा आता है और वे उसे मारने दौड़ते हैं। पर कोई झूठी बात कहता है तो वे उसे बड़े चाव से सुनते हैं और उसकी बात पर विश्वास कर लेते हैं। यानी उनमें सच और झूठ की पहचान ही नहीं रह गई है। हिंदू कहते हैं कि राम उनके हैं, अर्थात वे राम को अपना भगवान मानते हैं। मुसलमान रहमान को अपना सर्वस्व मानते हैं। इस बात को लेकर वे आपस में झगड़ते और कट मरते हैं, पर सच्चाई जानने की कोशिश कोई नहीं करता। कबीर ये भी बताते हैं कि कैसे नियम धर्म का पालन करने की बात करने वाले अनेक लोगों को मैंने देखा है। वे सुबह उठते ही गंगा स्नान का ढोंग करते हैं, उनका ज्ञान खोखला है। ऐसे लोग आत्मज्ञान को महत्व नहीं देते और पत्थर यानी मूर्ति पूजा करते हैं। वे आसन और ध्यान की बातें करते हैं। इस पर उन्हें बहुत घमंड है, अभिमान है। बाह्य दिखावों में विश्वास करने वाले ऐसे लोग पीपल के वृक्ष और पत्थर की पूजा करते हैं, तीर्थ व्रत में अपना समय बर्बाद करते हैं, माला धारण करते हैं और टोपी पहनते हैं, छाप और तिलक लगाते हैं। ये लोग ज्ञान वैराग्य के नियम वाली साखी और परमात्मा के सूक्ष्म नाम तथा शब्द का प्रचार करते घूमते हैं, पर आत्मज्ञान के बारे में कुछ भी नहीं जानते। किस प्रकार से लोग दिखावा कर रहे हैं, लेकिन आत्मज्ञान को जानते ही नहीं हैं, सिर्फ ढोंग कर रहे हैं, दिखावा कर रहे हैं। माया में लिप्त ये लोग घर घर घूमकर लोगों को मंत्र देते हैं। ऐसे शिष्य स्वयं तो डूबते ही हैं, गुरु को भी ले डूबते हैं और अंत समय में उनके पास पछताने के सिवा कुछ नहीं होता। कबीर कहते हैं कि मैंने अनेक पीर और औलिया देखे हैं। ये किताबें और कुरान पढ़ते हैं। ये लोगों को अपना अनुयायी अर्थात शिष्य बनाते हैं।
और उन्हें मृत्यु का भय दिखाते हैं, लेकिन वे खुदा के बारे में कुछ नहीं जानते। वे लोगों को मजार पर बुलाते हैं। कबीर कहते कि हिंदुओं की दया की भावना तथा मुसलमानों की कृपा की दृष्टि इन दोनों के हृदय से जैसे गायब ही हो गई हो। मुसलमान जानवरों को हलाल करते हैं और हिंदू झटका एक बार में सिर धड़ से अलग कर देना मारते हैं जानवरों को। दोनों अपनी अपनी नैतिकता भूल गए हैं। ये लोग मेरी बातों पर हंसते हैं और अपने आप को बुद्धिमान कहते हैं। कबीर कहते कि हे भाइयों, आप ही बताइए कि इनमें पागल कौन है? ऐसा व्यक्ति जो दिखावा कर रहा है या ऐसा व्यक्ति जो आत्मज्ञान के बारे में कुछ भी नहीं जानता? दोनों एक ही तरह के लोग हैं। सबसे पहले आत्मज्ञान को जानो, फिर ही कोई ज्ञान काफी है। तो कबीर जी इस प्रकार से जो धार्मिक कुरीतियां हैं, जो दिखावा है, बाह्याडंबर है, इस तरीके की चीजों का विरोध करते हैं, कड़ा विरोध करते हैं और कहते हैं कि अनावश्यक ढोंगों के चक्कर में पड़कर ये लोग ईश्वर से दूर हो गए हैं। तो उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.